Welcome back friends, और यहाँ पे हम Model Question Paper का हल देखेंगे, सॉल्यूशन देखेंगे कक्षा दसवीं की ENGLISH का। बहुत ज़रूरी है, कक्षा दसवीं के जो अंक होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि आप अगली कक्षा यानी ग्यारहवीं में कहाँ पे जाएंगे, कौन सा स्ट्रीम का चुनाव करेंगे। तो ज़रूरी है इसमें भी अच्छे मार्क्स अटेन करना, गेन करना। शुरू करते हैं। यहाँ पे हम Model Question Paper देखेंगे कक्षा दसवीं का, SUBJECT ENGLISH है। तीन घंटे का टाइम रहेगा आपके पास और आपके जो पूर्णांक रहेंगे ये रहेंगे अस्सी। सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। आगे चलते हैं। प्रश्न वन है, read the following passage and answers the answer the questions given below. नीचे जो पैसेज दिया गया है इतना बड़ा, वह हालांकि ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसका हमें अध्ययन करना है और इसका आंसर करना है जो भी नीचे दिए गए क्वेश्चन। At first sight यानी पहली बार देखने पर, silence would seem to be the essence of non communication, यानी संवाद ना हो उसका एक तत्व रहता है। Non communication मतलब होता है संवाद और non communication यानी असंवाद बोल सकते हैं उसको। सो ये एक तत्व है असंवाद का। Yet we know that some circumstances silence can speak volumes. हालांकि यानी हमें पता है कि कभी-कभी जो साइलेंस है, जो आ, शांति है, खामोशी है, वो काफी कुछ बोल जाती है। It is also a potent tool in the communication tool box. हाँ, यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये एक बहुत अच्छा प्रबल हथियार है, औजार है कम्युनिकेशन का, है ना। साइलेंस जो मौन है, खामोशी है, ये भी कहीं ना कहीं एक तगड़ा हथियार होता है स्पीकर के लिए, बोलने वाले के लिए। As it adds emphasis to the point, ये किसी पॉइंट में एम्फेसिस ऐड करता है, यानी उसको थोड़ा और प्रबल बनाता है। Allowing time for its full significance to sink in, handled skillfully, it can build up anticipation for what is to come. यहाँ पे जो लिखा हुआ है what is to come, इसको ध्यान रखना, what is to come, आगे ऑप्शन आने वाला है। सो, अगर इसको अच्छे से skilfully हैंडल किया गया, it can build up anticipation. Anticipation का मतलब होता है कोई चीज पहले से हमें पता चल जाए, एंटिसिपेट कर ले हम। सो, जो आने वाला होता है वो हम पहले से पता कर सकते हैं साइलेंस के जरिए। The pregnant pause, इसको बोलते हैं pregnant pause. It gives opportunity to make eye contact with the audience and gauge their reactions. यानी जो खामोशी है वो अपॉर्चुनिटी देती है, मौका देती है आई कांटेक्ट बनाने में ऑडियंस के साथ। और गेज, गेज यानी होता है मेजरमेंट करना, किसी चीज को नापना, देयर रिएक्शन यानी जो ऑडियंस है, जो जनता है, उसके रिएक्शन को मापने में भी मदद करता है क्या? खामोशी, मौन। It is an essential component of the timing of one's delivery for the listener. Silence can buy time यानी जो लिसनर होते हैं, सुनने वाले होते हैं, जो खामोशी है उनके लिए time, silence can buy time either to digest what has been said और टू कंसीडर अ रिस्पॉन्स। मतलब जो सुनने वाले होते हैं उनके लिए टाइम मिल जाता है कि वो जो सुन चुके हैं उसको समझ पाएं, डाइजेस्ट कर पाएं what has been said, जो कहा गया है, और टू कंसीडर अ रिस्पॉन्स, और वो एक रिस्पॉन्स समझ पाए कि हाँ इसमें क्या रिस्पॉन्स करना है, और बोथ या फिर दोनों। साइलेंस विल ऑफन लोर, अब इसको गूगल करना पड़ेगा, L U R E, the speaker into saying more than he और she may have intended. इसको मैं गूगल करके बताता हूँ यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है। गूगल पे मैंने टाइप किया L U R E lure dictionary. Okay, इसका मतलब होता है, इसको पहले बोलते हैं लुअर, इसका मतलब होता है आकर्षण या प्रलोभन। So silence will offer lure the speaker into saying more than he or she may have intended. कहने का मतलब यह है कि साइलेंस से एक मौका मिल जाता है, एक प्रलोभन सा मिल जाता है, जब हम सोचने का टाइम मिल जाता है अगर बोला जाए तो, कि हमें और क्या बोलना चाहिए, अगर कुछ बीच में छूट गया है तो वहां पे भी हम साइलेंस रह के बोल सकते हैं। तो ये पूरा सेंटेंस हमने पढ़ा हुआ है। अब आगे के क्वेश्चन जो है वो हम देखते हैं। प्रश्न लिखा है कि silence seem to be the essence of, अब यहाँ पे हमने देखा था non communication, ठीक है, तो क्या है non communication, चौथा सही है। For the listener silence can be a potent tool, lure him to say more, emphasis a point, buy time. तो देखो जो लिसनर के लिए है, for the listener silence can buy time, तो सही क्या रहेगा, बाय टाइम। चौथा आगे है, according to the author silence can build up anticipation for what was to come, for what is to come, what has come, what had come. यहाँ पे देखो कहीं पे लिखा होगा what is to come, ठीक है, तो यहाँ पे सही क्या रहेगा, what is to come. फिर डी है the adjective form of the word silence, silence का एडजेक्टिव क्या होगा, साइलेंट होगा। Which of the following is the synonym of gauge. Gauge का मतलब होता है किसी चीज को नापना, पैमाने से, यानी उसको नापना सीधा सीधा, तो इसका अर्थ है मेजर। चलो यहाँ पे एक चीज और देख लो, साइलेंस का मतलब होता है मौन यानी खामोशी। इसको साइलेंस, अब देखते हैं एक दो तीन चार जो भी ऑप्शन है इसको अच्छे से समझ लेते हैं। साइलेंसर का मतलब होता है जो मौन करा दे, साइलेंटली यानी धीरे से, चुपके से, मौन रूप से, और साइलेंट मतलब मौन, तो सही क्या है इसका, साइलेंट, मतलब साइलेंट जो है वो एडजेक्टिव है। तो ये हमारा प्रश्न क्रमांक एक था और इसके पांच हमने हल कर लिए हैं। पांच ही नंबर का रहेगा, पहला आपका क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर एक रहेगा उसको हमने हल कर लिया है। मिलते हैं अगले वीडियो में।